Hello friends, welcome back to Mind Map Literature and today we are going to discuss about Transcendentalism. Transcendentalism क्या है और कौन इससे एसोसिएट था वो आज हम पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Transcendentalism अमेरिका का पहला फिलोसफिकल और लिटरेरी मूवमेंट था जो नाइनटीन सेंचुरी अमेरिका में स्टार्ट हुआ। अब Transcendentalism क्या है समझते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अमेरिका एक कॉलोनी थी ब्रिटिश की और जितने भी लोग यहाँ पे आके माइग्रेट हुए वो ब्रिटेन के थे और प्यूरिटन्स थे। तो जितने भी लोग अमेरिका में आके बसे वो मैक्सिमम प्यूरिटन्स थे और हमें पता है कि प्यूरिटन्स बहुत ऑर्थोडॉक्स होते हैं। ऑर्थोडॉक्स को हम अपनी भाषा में समझ सकते हैं रूढ़िवादी से। तो ये प्यूरिटन्स कहते हैं कि गॉड से मिलने का एक प्रॉपर प्रोसेस होता है, उनकी वर्शिप के लिए एक अलग प्रोसेस है। ये प्यूरिटन्स किसी भी आर्ट फॉर्म को सपोर्ट नहीं करते, ना ही लिटरेचर को सपोर्ट करते हैं। आपको याद होगा 1642 में इन्हीं प्यूरिटन्स ने इंग्लैंड में थिएटर बंद करा दिए थे, ये बोल के कि ड्रामास हमारी सोसाइटी को करप्ट कर रहे हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों के विरोध में नाइनटीन सेंचुरी अमेरिका में एक मूवमेंट का जन्म हुआ जिसे Transcendentalism कहा जाता है। Transcendentalism के पीछे जो मेजर पर्सनालिटी हैं वो हैं Ralph Waldo Emerson. एमरसन ने 1836 में एक फेमस वर्क लिखा था नेचर, और Transcendentalism का जन्म भी इसी वर्क के साथ माना जाता है। इसमें इन्होंने लिखा था, the universe is composed of two things, natural and the soul. You are the part of nature and therefore a part of God. When you commune with nature you are communing with God. God does not exist separately from nature और from you. Nature can restore you to faith and reason. जिसका सिंपल लैंग्वेज में ये मतलब है कि आपके और गॉड के बीच में किसी तीसरे बंदे या मीडिएटर की ज़रूरत नहीं है और गॉड से मिलने की कोई प्रोसेस भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपको एक प्रॉपर रूप से वर्शिप करना होगी तभी आप गॉड से मिल सकते हैं। अगर आपका दिल सच्चा है तो आप कभी भी गॉड से मिल सकते हैं। एमरसन का कहना था गॉड यूनिवर्स में हर जगह प्रेजेंट है और आप भी यूनिवर्स का पार्ट हैं, तो आपके अंदर भी गॉड है। तो गॉड से मिलने के लिए कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, हम अपने अंदर झांक कर गॉड से सीधे सीधे कम्युनिकेट कर सकते हैं। जैसे हिंदूज़ में एक कॉन्सेप्ट है अहम ब्रह्मास्मि, हमारे अंदर ही ब्रह्म का निवास है, तो हमें ईश्वर को ढूंढने के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्ट ईश्वर से कम्युनिकेट कर सकते हैं।
Ralph Waldo Emerson के साथ और भी लोग थे, George Ripley, Frederick Henry Hedge and William Henry Canning. ये चारों लोग रेगुलरली हार्वर्ड में मिलते थे और डिस्कशन करते थे और इन्होंने अपने ग्रुप को नाम दे दिया था ट्रांसेंडेंटल क्लब। ये लोग डिस्कस करते थे अमेरिका में चल रहे इश्यूज़ के बारे में और कुछ फेमस जर्नल्स थीं जिनमें ये लोग लिखते थे। जर्नल्स थीं the Boston Quarterly Review, the Dial, the Spirit of the Age and many more. जिस समय यह ग्रुप बना था उस समय ब्रिटेन में रोमांटिक एज चल रही थी। उस समय William Wordsworth, S T Coleridge, Thomas Carlyle ये सब लिख रहे थे। ये रोमांटिक एज के बहुत फेमस राइटर थे और ये लोग भी नेचर से बहुत इंस्पायर थे। ये लोग अपोज करते थे नियो क्लासिकल राइटर्स के द्वारा बनाए गए रूल को कि आपको ऐसे ही लिखना है, मीटर्स में लिखना है। तो जो अमेरिकन ट्रांसेंडेंटलिज्म थी वो रोमांटिज्म से बहुत ज़्यादा इंस्पायर थी। एमरसन ने 1841 में एक ऐसे लिखा द ट्रांसेंडेंटलिस्ट, और जिसमें इन्होंने लिखा the transcendentalist believe in miracle, in the perpetual openness of human mind to new influx of light and power, he believes in inspiration and in ecstasy. 1841 में एमरसन ने एक ऐसे और लिखा सेल्फ रिलायंस, जिसमें इन्होंने कहा कि हम खुद की इंडिविजुअल पाथ फॉलो करके और अपनी अंतरात्मा से बात करके सही और गलत का फ़र्क निकाल सकते हैं। एमरसन ने अपनी लाइफ में बहुत सारे लेक्चर्स दिए हैं। इनमें से कुछ फेमस लेक्चर्स हैं the American Scholar, Divinity School Address, Self Reliance, the Oversoul, the Poet and above all nature. Transcendentalism से रिलेटेड और भी राइटर्स हैं जिनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियोस में पढ़ेंगे। होप आप लोगों को समझ में आया होगा। If you like the video please like, share and subscribe Mind Map Literature. Thank you.